जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? आज हम देखेंगे जीके के बहुत सारे सवालों को, जो सभी सरकारी भर्तियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप इनके उत्तर जानते हैं तो कृपया कमेंट करें।
आपका पहला सवाल है, भारत में सर्वप्रथम तेल कुआं कहाँ खोदा गया था? A Surat, B Makum, C Lakwa, D Digboi. आपका सही उत्तर होगा डी डिगबोई। आपका अगला सवाल है, भारत का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? ए विद्युत उद्योग, बी बैंकिंग उद्योग, सी खनन उद्योग, डी कपड़ा उद्योग। आपका उत्तर है डी कपड़ा उद्योग। आपका अगला सवाल है, भारत जीवन बीमा निगम एलआईसी की स्थापना कब की गई थी? ए 1964, बी 1956, सी 1950, डी 1948। आपका सही उत्तर है बी 1956। आपका अगला सवाल है, मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो क्या है? ए बाघ, बी चीता, सी हाथी, डी शेर। आपका उत्तर है डी शेर। आपका अगला सवाल है, घना पक्षी अभयारण्य कहाँ स्थित है? A Assam, B Rajasthan, C Tamil Nadu, D Andhra Pradesh. आपका उत्तर है बी राजस्थान। आपका अगला सवाल है, बच्चों का लिंग मुख्य रूप से किस पर निर्भर करता है? ए पिता पर, बी माता पर, सी नाना पर, डी नानी पर। आपका सही उत्तर है ए पिता पर। आपका अगला सवाल है, शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? ए लौह का उपयोग, बी जीवाणुओं को नष्ट करना, सी ऑक्सीजन का परिवहन, डी रक्ताल्पता। आपका सही उत्तर है सी ऑक्सीजन का परिवहन। आपका अगला सवाल है, हेली धूमकेतु पुनः कब दिखाई देगा? ए वर्ष दो हज़ार बासठ में, बी वर्ष दो हज़ार सड़सठ में, सी वर्ष दो हज़ार चौंसठ में, डी वर्ष दो हज़ार छिहत्तर में।
आपका सही उत्तर होगा ए दो हज़ार बासठ में। आपका अगला सवाल है, मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? ए फेफड़ा, बी हाथ, सी मस्तिष्क, डी तिल्ली। आपका सही उत्तर होगा डी तिल्ली। आपका अगला सवाल है, भारतीय संविधान में पहली बार कब संशोधन किया गया था? ए उन्नीस सौ तिरपन में, बी उन्नीस सौ बावन में, सी उन्नीस सौ इक्यावन में, डी उन्नीस सौ पचास में। आपका सही उत्तर होगा सी उन्नीस सौ इक्यावन में। आपका अगला सवाल है, सूर्य और पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी कब होती है? ए तीन जनवरी, बी अट्ठाईस दिसंबर, सी नौ सितंबर, डी ग्यारह अप्रैल। आपका सही उत्तर है ए तीन जनवरी। आपका अगला सवाल है, इंसान का खून किस जानवर के खून से मिलता है? ए बिल्ली, बी भालू, सी भेड़, डी बंदर। आपका सही उत्तर है सी भेड़। आपका अगला सवाल है, आभूषण बनने वाला सोना होता है? ए 22 कैरेट का, बी 23 कैरेट का, सी 16 कैरेट का, डी 24 कैरेट का। आपका सही उत्तर है ए 22 कैरेट का। आपका अगला सवाल है, इनमें से कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? ए मरकरी, बी चांदी, सी लोहा, डी अन्य। आपका सही उत्तर होगा ए मरकरी। आपका अगला सवाल है, दूध से दही किस प्रक्रिया से बनता है? ए पाश्चुरीकरण, बी किण्वन, सी उपापचय, डी विघटन। आपका सही उत्तर होगा बी किण्वन। Thank you.